वेलकम फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का स्वागत है। आज 25 अप्रैल है तो दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण न्यूज़पेपर में PT, Mains और इंटरव्यू और कौन कौन से न्यूज़ को कवर किया गया जो UPSC और स्टेट पीसीएस एस्पिरेंट के लिए वो महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ जितने भी गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम फिल करते हैं उसके लिए PT फैक्ट क्या है उस पर भी हम लोग नज़र डालेंगे। आगे बढ़ने से पहले आप युक्ति आप यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में महत्वपूर्ण सुझाव दे सकते हैं और जो PT फैक्ट प्रश्न पूछे जाते हैं उसका भी उत्तर देने का प्रयास कीजिएगा। आगे हम बढ़ते हैं तो देखते हैं विपक्षी एकजुटता के लिए बढ़े हैं नीतीश कुमार, जो वर्तमान में बिहार के सीएम हैं। तो देखिए स्थिति यह इसलिए उभर कर सामने आ रही है, आपको यह लगेगा कि बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, पर यह न मेंस में पूछेगा। इसका अलग रूप है, जब जब चुनाव होते हैं उससे पूर्व जो गठबंधन होता है उससे संबंधित प्रश्न जरूर पूछेगा, पर इस कार्यक्रम से प्रश्न नहीं पूछेगा। तो इसलिए ध्यान रखिएगा, इस प्रकार से मिसमैच नहीं होना है। टॉपिक को सेलेक्ट करने की प्रवृत्ति आप में होनी चाहिए। हाँ, जरूर है कि जो सत्ता बनता है, सत्ता का चयन होता है, तो चुनाव पूर्व गठबंधन और चुनाव पश्चात गठबंधन, जो मैंने आप लोगों को टॉपिक पढ़ाया उससे क्वेश्चन जरूर पूछेगा। उसकी खामियां क्या होती है, गठबंधन पूर्व जो चुनाव पूर्व गठबंधन होता है उसका लाभ क्या है, खामी क्या है, उसके संदर्भ में प्रश्न पूछे जा सकते हैं। गठबंधन के बाद जो चुनाव के बाद जो गठबंधन बनता है उसके लाभ और हानि पूछा जा सकता है, उससे रिलेटेड चीज़ों को कवर किया जा सकता है। और कौन पार्टियां किससे मिलकर गठबंधन करने का प्रयास कर रही है, भावी चुनाव चुनाव जो 2024 का लोकसभा चुनाव में उसमें कैसी रणनीति बना रही है, इससे प्रश्न आपको नहीं पूछेगा। हाँ, इसके लिए आप इंटरव्यू के लिए एक चीज़ आपको जरूर इसे कवर कर लेना है कि राजनीतिक महत्वपूर्ण राजनीतिक पार्टियों की महत्वपूर्ण राजनीतिक पार्टियों की आपकी शून्यता ने अन्य क्षेत्रीय दलों को अन्य क्षेत्रीय दलों को अवसर जरूर दिया है। इससे रिलेटेड आपको प्रश्न पूछा जा सकता है। तो इसमें है ना, इन सबों की गतिविधियों के बारे में आप चर्चा कर सकते हैं। जैसे आपको देखने को मिला होगा कि नीतीश जी के द्वारा हाल ही में बहुत से नेताओं के द्वारा मिला गया है, जो आपको इसमें एकजुटता करने का प्रयास हो, उड़ीसा के पटनायक हो, तेलंगाना तेलंगाना हो, आंध्र प्रदेश हो, इसी तरह कर्नाटका, आपको बंगाल, यूपी, झारखंड, सभी जगह इनके दौरे हुए हैं। तो जिसके आधार पर आने वाले चुनाव जो होंगे उसमें इन सब स्थितियां देखने को मिलेगी। तो जब आएगा गठबंधन गठबंधन जो चुनाव होगा, चुनाव पूर्व जो गठबंधन होगा और चुनाव पश्चात जो गठबंधन, उससे संबंधित पक्ष को हम लोग देखेंगे। अभी हम लोग वेट करेंगे इन सब चीज़ों से बचने का, ठीक है। चलिए आगे हम बात करेंगे कि केस स्टडी के तौर पर कानून व्यवस्था का टॉपिक आपको यह केस स्टडी लेकर आया, जिसमें बृजभूषण पर एफआईआर के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुंच रही है महिला पहलवान। सोच के देखिएगा, थोड़ा सा समय निकालिएगा आप किन प्रतिनिधियों को चुनकर भेजते हैं, उनकी शक्ति और शक्ति और संदर्भ किस रूप से इतना व्यापक हो गया है, किसी व्यक्ति विशेष को एफ I R करने तक के लिए करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के दरवाज़ा खटखटाना पड़ रहा है। तो इसके लिए ध्यान रखिएगा, आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है राजनीति का अपराधीकरण या अपराधियों का राजनीतिकरण। मामला क्या है यह इंपॉर्टेंट नहीं है, मामला इस संदर्भ में इंपॉर्टेंट हो जाता है कि किन लोगों के द्वारा यह किया जा रहा है। कि यह अगर कोई आम व्यक्ति जब इस प्रकार के बाहुबलियों के नेता है, आप जनप्रतिनिधि है, इसका मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है कि आप सिस्टम से परे हो जाते हैं या आपके लिए सिस्टम काम करने लगता है, यह बिल्कुल भी नहीं हो जाता है। तो इस इन व्यक्तिगत जो हमारा राष्ट्रीय स्तर पर इनका नेतृत्व है उनके द्वारा अगर ये समस्याएं झेली जा रही है तो एक आम व्यक्ति विशेष इन राजनीतिक दलों के द्वारा जो भी पोषित है, जो जनप्रतिनिधि, उनके खिलाफ उनकी स्थिति क्या होगी। तो यह सभी सोचने और समझने की व्यवस्था है, केवल कागजी किताबों तक ही सीमित करने की बात नहीं है। अब देखिए, भारतीय कुश्ती महासंघ का जो प्रमुख है बृजभूषण शरण सिंह पर विरुद्ध एफआईआर दर्ज करने की मांग को लेकर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दर्ज। इससे बड़ा आपको भद्दा मजाक नहीं हो सकता है। जो एफआईआर फर्स्ट रजिस्टर होता है, जो जो आपको दर्ज करनी होती है, किसी भी मामले में आप एफआईआर दर्ज कर सकते हैं किसी भी स्थिति में। जांच प्रक्रिया के बाद ही वो वादी उसको दोषी ठहराया जाएगा न्यायालय प्रक्रिया अपना कर, पर यह भी नहीं कराया जाए। इतनी शक्ति इसकी बाहुबलीय शक्ति आपको नजर आ रही होगी जो किसी विशेष में आपको यह न्यायिक व्यवस्था के लिए प्रश्न चिन्ह बन जाता है कि हमारी न्यायिक सिस्टम कैसी है, हमारा मैकेनिज्म प्रशासनिक सिस्टम कैसा है उसके लिए। अब उसके अतिरिक्त देखिएगा, वरिष्ठ वकील जो नरेंद्र हुड्डा है उनके द्वारा अड्डा द्वारा यह अपील किया गया। प्रधान न्यायाधीश जो है चंद्रचूड़, डी वाई चंद्रचूड़ सक्षम या समक्ष याचिका का उल्लेख किया, लेकिन जस्टिस उन्होंने मंगलवार को अर्थात आज के दिन, आज मंगल है ना, आज के दिन याचिका दायर करने की बात करते हैं। तो देखिए बात यहाँ पर है कि जब सुप्रीम कोर्ट में इस प्रकार के मामले आएंगे तो सुप्रीम कोर्ट को दिशा निर्देश देने चाहिए और जो न्यायिक व्यवस्था है उस पर किसी प्रकार का पुलिस प्रशासन है उस पर ठोस कार्रवाई करने की जरूरत। जो सक्षम व्यक्ति जहाँ पर यह अपील की जा रही है, एफआईआर दर्ज की जा रही है, नहीं ले रहा है, उस पूरे सिस्टम पर है ना एक चाबुक चलना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस प्रकार के जो गठजोड़ है ना, राजनीतिक और प्रशासनिक गठजोड़, उस पर चाबुक चलना बहुत ज़रूरी है। और इस संदर्भ में इन सब चीज़ों को आपको देखने की जरूरत है। केस स्टडी में आपको ये ध्यान में रखना है। प्रश्न जब पूछा जाएगा तो मान लीजिए प्रशासनिक और पुलिस प्रशासन में खामियों के बारे में पूछे तो इससे रिलेटेड प्रश्न आप दे सकते हैं। एफआईआर के बारे में पूछे कि महिलाओं की स्थिति को सुधारने के लिए सरकार के प्रयास क्या रहे हैं प्रशासनिक और पुलिस प्रशासन के स्तर पर, तो उसमें पक्ष में तो आपको बहुत से ऐसे मिल जाएंगे उदाहरण, पर विपक्ष में यही सब उदाहरण केस स्टडी के तौर पर देना है कि किस प्रकार से एफआईआर दर्ज करने में समस्या होती है किसी मामले में महिलाओं को किसी प्रबुद्ध व्यक्ति के विरुद्ध, तो ये सब चीज़ें आपको कवर करनी है। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे देखिए कल इस पर न्यूज आपको विस्तृत तरीके से कवर कर दिया गया था। देखिए ऑपरेशन कावेरी शुरू हो गया है, भारतीय पहुंचे पोर्ट सूडान, अर्थात भारतीयों को वापस लाया जाएगा। यह upsc के जीएस पेपर टू द्विपक्षीय संबंध में टॉपिक कवर होता है और ये PT फैक्ट के तौर पर बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। इस प्रकार के अभियान जब भी है तो हाल के वर्षों में जो भी अभियान चलाए गए हैं और रिलेटेड एग्जाम हुआ है तो वहाँ से प्रश्न जरूर पूछा गया। और खासकर स्टेट पीसीएस और वनडे एग्जाम आप लोग देते हैं, जितने भी गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम देते हैं, एसएससी और भी लोअर पोस्ट के लिए, तो वहाँ पर प्रश्न जरूर पूछा जाता है PT फैक्ट के तौर पर। तो याद रखिएगा ऑपरेशन कावेरी। और कल के न्यूज में मैंने आप लोगों को हालिया जो नब्बे के बाद से जो भी महत्वपूर्ण अभियान चलाए गए थे उसके बारे में आप लोगों को कल पीडीएफ में अपडेट कर दिया हूं, तो वो आप जाके दैनिक जागरण न्यूज़पेपर एनालिसिस में देख सकते हैं। yukti ias का ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा गूगल प्ले स्टोर से, एप्पल स्टोर से। एप्पल स्टोर में भी अपलोड हो रहा है तो आप लोग उसे डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पर कोड डालना रहता है, कोड आप देख लीजिएगा, ग्रुप में शेयर किया हुआ है। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं, तो इसको अच्छे तरीके से आप लोग को कवर कर लेना है। साथ ही देखिए कौन कौन कल भी इस पर चर्चा की गई थी, आईएनएस सुमेधा जाएगा और आपको तीन तीन हजार व्यक्तियों को वापस लाया जाएगा वहां से भारतीयों को। साथ ही याद रखिएगा अट्ठाईस देशों के, फ्रांस ने भारत भारतीयों सहित अट्ठाईस देशों के तीन सौ अड़तीस लोगों को निकाला है, तो ये भी आपको नजर रखना है। चलिए नेक्स्ट हो नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, ये सब PT फैक्ट है तो इसे आप लोग देख लीजिएगा। अब ये देखिए एक टॉपिक है upsc के जीएस पेपर टू द्विपक्षीय संबंध में ही आएगा कि भारत के साथ रक्षा सहयोग बढ़ाएगा या प्रगाढ़ करेगा ऑस्ट्रेलिया। हाल ही में वह उसका बहुपक्षीय राष्ट्रीय रक्षा नीति रिव्यू जारी किया गया। यह यह होता है कि किस देश के साथ संबंध कैसे रखने हैं आगामी कुछ वर्षों तक, तो ऑस्ट्रेलिया के द्वारा एक रिव्यू प्रेस जारी किया जाता है जिसके आधार पर देश की नीति और राष्ट्रीय हित के संदर्भ में संबंधों को बढ़ावा दिया जाता है। तो ध्यान रखिएगा इसी के संदर्भ में भारत की भारत की जो सहयोग नीति है उसके बारे में चर्चा की जाती है, भारत के साथ रक्षा संबंध कैसे होंगे ऑस्ट्रेलिया के, उसकी चर्चा की जाती है। तो यहाँ पर आपको एक नज़र रखना है, अगर कहीं भारत ऑस्ट्रेलिया के संबंध के बारे में पूछे तो इस रिव्यू की चर्चा आप कर सकते हैं, इसका आप लोग लाभ ले सकते हैं। और हिंद प्रशांत क्षेत्र में भारत का क्या स्थिति है, उससे भारत ऑस्ट्रेलिया कैसे संबंध है, द्विपक्षीय त्रिपक्षीय संबंध बहुपक्षीय संबंध कैसे हैं, सभी पर चर्चा की गई। ऑस्ट्रेलिया के हिंद प्रशांत क्षेत्र में द्विपक्षीय संबंध, त्रिपक्षीय संबंध और बहुपक्षीय सहयोग जारी रहेगा, इसके संदर्भ में कुछ रिव्यू पत्र आया है उसके बारे में। क्वाड शिखर सम्मेलन ऑस्ट्रेलिया में होना है, तो इसके संदर्भ में भी रिव्यू पत्र में चर्चा किया गया है। तो ये सब PT फैक्ट आपको प्रश्न पूछा जा सकता है कि क्वाड शिखर सम्मेलन कहाँ होगा दो हज़ार तेईस, तो ये सब आंकड़े आपको याद रखने हैं। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, कल पंचायती राज दिवस था, तो यहाँ पर सरकार के द्वारा कुछ आंकड़े बताए गए। हालांकि कुछ बातें राजनीतिक तौर पर रहती है, पर कुछ वहां से हम लोग को नोट डाउन करना है कि ताकि हम एग्जाम में उसका ओरिएंट यूज कर सकें। तो देखिए ध्यान रखिएगा, upsc के जीएस पेपर टू में आएगा, स्थानीय स्वशासन में आएगा, या upsc के और स्टेट पीसीएस वाले स्टूडेंट अपने जीएस पेपर से टैली कर लेंगे। और जो स्टूडेंट, कुछ स्टूडेंटों का मैं कमेंट सेक्शन देख रहा था जहां पर ये बातें की जा रही थी कि मैं न्यू स्टूडेंट हूँ तो न्यू स्टूडेंट हूँ तो मुझे ना कनेक्ट करने में इशू हो रहा है। तो देखिए लगातार प्रयास कीजिए आप स्टेट पीसीएस देखिए, समस्या ये होता है ना कि हमको ये नेशनल लेवल पर चीज़ों को कवर करना चाहता, करना पड़ता है ना। हमारे स्टूडेंट आपको असम में भी हैं, हमारे स्टूडेंट गुजरात में भी हैं, महाराष्ट्र में भी हैं, आपको पंजाब में, हरियाणा में भी हैं, और साथ में आपको कर्नाटका, आपको इस सब क्षेत्रों मध्य प्रदेश, यूपी, बिहार में। तो जिनके जिनके स्टेट में राष्ट्रीय लेवल के न्यूज़ होते हैं सभी को कवर करना पड़ता है। पर आपको यह करना होगा स्टेट पीसीएस, मान लीजिए यूपी स्टेट पीसीएस वाले स्टूडेंट है या बीपीएससी वाले हैं या जेपीएससी वाले और कोई भी स्टेट पीसीएस है, एमपी पीसीएस वाले हैं, अपने जीएस सिलेबस को एक बार रिव्यू अच्छे से कर लीजिए, उसको अपने स्टडी टेबल पर रखिए चिपका के। जैसे ही स्थानीय स्वशासन आपको नजर आएगा वो टॉपिक अपने सिलेबस में देखिए कहाँ पर है, उसको टिक कीजिए और अपना मटेरियल तैयार कीजिए। देखिए मेहनत तो करनी ही होगी, अगर इतना बेहतर तरीके से किया जा रहा है तो आप लोग को भी सपोर्ट करना होगा, क्योंकि देखिए यहाँ से पॉसिबल नहीं हो पाएगा, नहीं सारे स्टेट के लोगों के लिए करना पड़ेगा, तो यहाँ स्पेस कहाँ बचेगा सोच के देखिएगा। और उसी काम को मैं अधिक करूँगा, हर स्टेट का जीएस पेपर में कौन कौन से जीएस पेपर में मुझे भी याद नहीं होगा ना, ये ह्यूमन एरर हो सकता है ना। तो कोशिश कीजिए कि आप लोग इसमें समय बर्बाद मैं न करूं, आप लोग इस सबको ना यूटिलाइज कीजिए। उस अगर उससे समय बचेगा तो मैं और भी बेहतर तरीके से पेपर एनालिसिस कर पाऊंगा। सोच के देखिए, सात बजे से लेकर मैं आपको बारह बजे तक पेपर देता, इतना घंटा मुझे पेपर एनालिसिस कराने में निकल जाता है। तो ये सब चीज़ों को कवर करने का प्रयास कीजिए आप लोग भी, ताकि आउटपुट बेहतर किया जा सके, ठीक है ना। इसी के लिए कंफ्यूज नहीं रहना, दो चार दिन दस दिन आप लोग पढ़िएगा हमारे साथ तो समझ जाइएगा टॉपिक कहाँ से आ रहा है। जो पुराने स्टूडेंट हैं उनको अब पता चल गया, वो लोग सारी, सारी चीज़ें समझ गए हैं। बस आपको क्या करना है, स्टेट पीसीएस के जो भी स्टूडेंट अपने सिलेबस को एक बार अच्छे से रिव्यू कर लीजिए। पीडीएफ अवेलेबल होता है, आप गूगल पर सर्च कीजिएगा, सारे चीज़ें आप वेबसाइट पर आप सर्च कीजिएगा, जो भी पीसीएस का है अपना सिलेबस रिव्यू करके अच्छे से उसको सामने स्टडी टेबल चिपका के चीज़ों को कवर करने का प्रयास कीजिएगा। मैं उम्मीद करूंगा इसका समस्या बहुत नगण्य है, आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। चलिए, पंचायती राज व्यवस्था में समारोह आपको रीवा मध्य प्रदेश में हुआ था, वहाँ पर बहुत सी बातें की गई है। और यहाँ पर पिछले सरकारों ने गांव की अपेक्षा की क्योंकि वो वोट बैंक नहीं थे। क्या यह वक्तव्य सही है या गलत है, आपको इसको तय करना होगा। उसके बाद इसकी समस्याओं को समझने के प्रयास कीजिए कि पंचायती राज जो व्यवस्था लाया गया, क्या वो क्या उसका वास्तविक हक प्राप्त हो सका था। इसके संदर्भ में आपको देखिए, केवल कानून बना देने मात्र से क्या हम लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं, सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना होगा। क्या कानून की प्रक्रियाओं को सरल बना देने से हम लक्ष्य प्राप्त कर सकते हैं, जो भी लक्ष्य निर्धारित किए हैं आपके द्वारा। क्या कानून के बना देने से, जो संरचना बना देने मात्र से लक्ष्य को हम प्राप्त कर सकते हैं?
या संसाधनों के बेहतर प्रबंधन से हम लक्ष्य प्राप्त कर सकते हैं? आपको यह तय करना हो। तो आप देखते होंगे यह जो भी ऊपर इस लाइन से ऊपर जो भी मैंने बातें की हूँ वो कारक बन सकते हैं। कारक मतलब है कि उसके लक्ष्य को प्राप्त करने का एक साधन बन सकते हैं, पर एकमात्र साधन यही नहीं है। पर संसाधनों का प्रबंधन हम बेहतर करते हैं तो हम इन कारकों को प्राप्त कर सकते हैं, इन लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं। तो इम्पोर्टेंट हो जाता है। देखिए, संरचना का निर्माण कर लेना जरूरी नहीं है। संरचना के निर्माण के लिए उसको लक्ष्य की प्राप्ति के लिए ना संसाधन को बेहतर तरीके से प्रोड्यूस करना होता, सामने वाले के पास प्रस्तुत करना होता। जैसे मैं आपको सिंपल से तरीके से समझाऊं, मान लीजिए आपके घर में, घर के किनारे खेत है जहां विभिन्न प्रकार के फसलें उपजाई जा रही है। क्या फसल उपजा लेने मात्र से क्या आपका पौष्टिक खाना प्राप्त हो जाएगा? एक एग्जाम्पल सोचिएगा। क्या आपके पास बेहतर संसाधन है फिर भी आप उसका उचित प्रयोग नहीं कर पा रहे हैं तो पौष्टिक क्या आपका रहन सहन खाना पान प्राप्त हो सकेगा? नहीं हो पाएगा। इसके लिए आपके पास यह विकल्प होने चाहिए कि किस फसल का, किस खदान का उपयोग कर हम पौष्टिक आपको खदान प्राप्त कर सके। इसके लिए आपके पास संसाधनों का प्रबंधन होना चाहिए। वैसे ही मान लीजिए yukti IAS आपके लिए और विजडम एजुकेशन आपको चैनल बना हुआ है, सिस्टम बना, yukti IAS ऐप है, आपको सब कुछ है। मान लीजिए केवल मैं संस्था का निर्माण कर दिया और चीज़ें बातें कर रहा हूँ और बेहतर मटेरियल आपको मैं ही उपलब्ध कराऊँ, बार बार दैनिक जागरण न्यूज पेपर एनालिसिस के लिए बातें नहीं करूँ कि पेपर लिखिए पेपर लिखिए आप लोग, तो क्या आप लोग का रिजल्ट हो जाएगा? या कोई संस्था, किसी भी देश की किसी भी संस्था का नाम ले लीजिए, इसी संदर्भ में आपको समझने की जरूरत है कि संस्था के निर्माण मात्र से हम लक्ष्य प्राप्त नहीं कर सकते, उसके लिए निरंतर हमें उस दिशा में संसाधनों का वितरण करना होगा। तो इसके लिए देखिए ध्यान रखिएगा, जब पंचायती राज व्यवस्था तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन से आया, तिहत्तरवां ग्रामीण संशोधन पंचायती राज और चौहत्तरवां आपको शहरी पंचायती, तो इस स्थानीय स्वशासन का जब कॉन्सेप्ट आया ना, तो विधिवत रूप से हमने क्या क्या कि नियम कानून तो ला दिया, व्यवस्थाएं ला दिए, महिलाओं का आरक्षण ला दिए, बहुत सी चीजें हम लोग कर दिए। पर आप देखते होंगे 2000 तक क्या है था, 2000 तक आपको व्यवस्थाएं जैसे का तस था, लोग समय पर चुनाव नहीं कराते थे, महिलाओं का बेहतर प्रबंध निर्वाचन क्षेत्र नहीं होता था, या आपको दलपति मुखियापति जैसे कॉन्सेप्ट देखने को मिलते थे। तो इस प्रकार से व्यवस्थाएं देखनी पड़ती थी चुनाव में। संसाधनों के वितरण में देखते थे कि आप जब मीटिंग मीटिंग होता था तो जो महिला कैंडिडेट होते उसके पति भी सारे निर्णय लेते थे, इस पर प्रशासनिक अधिकारियों का नियंत्रण अधिक होता था। पर 2000 के बाद चीजें और भी बदली, ठीक हुई। पर 2014 के बाद है ना, एक्चुअल चीजों को देखने को मिलेगा आपको कि हाँ, ग्रामीण को, ग्रामीण प्रशासन को राष्ट्रीय शासन प्रशासन से जोड़ने का कार्य किया गया। जैसे आप देख सकते हैं ई जेम का नाम सुने होंगे, ई जेम, जिसमें सरकारी पर खरीद की जाती है। तो अब ग्रामीण पंचायतों में भी इस तरह के रूट्स को डेवलप किए करने का प्रयास किया जा रहा है, जिसमें आपको बहुत से ई जेम के बारे में आप लोगों को पहले भी मैंने कवर किया, जहां बताया था कि क्या है यहाँ पर सरकारी खरीद की जाती है और भी चीज़ें जो घरेलू स्तर पर लघु और मध्यम उद्योग के जो क्षेत्र है उसको डेवलप किया जा रहा है, वहाँ से सारे प्रोडक्ट्स को खरीदा जा रहा है। तो यहाँ पर ई जेम को जोड़ा गया, ई ग्राम पंचायत स्वराज का कॉन्सेप्ट लाया गया, और भी बहुत से विकल्प है। तो जिस पर अवसंरचना निर्माण की बात की जा रही है, तो ये सब आपको देखने को मिला होगा 2014 के बाद। आपको केबल, जो केबल की बात की जा रही है, केबल संरचना की, जिससे प्रत्येक पंचायत को जोड़ने की बात की जा रही है। ऐसा नहीं कि 2014 से शुरू नहीं किया गया था, इन सब चीज़ों के बारे में बात नहीं की गई, पर उसका है ना, आप धरातलीय स्तर पर है, जो धरातल पर मानकीकरण होना चाहिए, जल्द से जल्द ये सब प्रोवाइड हो जाना चाहिए था, तो वो उपलब्ध नहीं हो पा रहा था, जो 2014 के बाद आपको ये विशेष तौर से देखने को मिल रहा होगा। या हो सकता है समय के साथ आए अवसरों के रूप में भी आपको यह चीज़ें देखने को मिल रहा होगा, पर हकीकत यही है। तो आपको ये चीज़ समझना होगा इन सब चीज़ों को। अब इसके बाद जो चीज़ें हैं राजनीतिक तौर पर बातें की गई हैं, क्योंकि कोई भी पार्टी अपनी प्रशंसा लेना चाहता है तो इसको हम दरकिनार करेंगे। पर क्या 2014 से पूर्व स्थितियां किस रूप में थी, आपको दो पार्ट में समझने की जरूरत है। एक 2014 से पहले की स्थिति, 2014 के बाद की स्थिति। तो इसमें आपको इन सब चीज़ों को ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे। देखिए राजनीतिक नहीं होना है किसी को, है ना, राजनीतिक तौर पर चीज़ों को कवर नहीं करना है, बस हमसे UPSC स्टेट एस्पिरेंट है तो हमको एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ों को कवर करना है। और आप किसी पार्टी विशेष से जुड़े हुए भी हैं तो आपके वैचारिक समर्थन भी है, तो आपको अपने घर के दरवाजे में ही सीमित रखिए अभी फिलहाल। जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा, जब आपकी नियुक्ति हो जाएगी, जब आप रिटायर करेंगे, उसके बाद अपनी राजनीतिक इच्छाओं की के संदर्भ में बातें करेंगे, फिलहाल नहीं करना है, ठीक है ना। चलिए आगे बात करेंगे, सीमा विवाद से सुलझाने के लिए बातचीत जारी रखेंगे भारत चीन। तो ये अठारहवें दौर का मीटिंग हो रहा है, तो थोड़ा सा अपडेट रहना है इसके बारे में, ठीक ना। मीटिंग कब कब हुआ, कितना दौर तक मीटिंग हो गया, तो इसके बारे में चर्चा किया गया है, इसे देखिएगा, आपको चर्चा करना है। 2020 से पूर्वी लद्दाख स्थित वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी फिर चीनी सैनिकों की तरफ घुटभेड़ के बाद दोनों के बीच पहली बैठक हुई, अठारहवें दौर की हुई है। हाल ही में जो विदेश मंत्री चुने गए, रक्षा मंत्री चुने गए चीन के, वो आपको क्या कि भारतीय दौरे पर आएंगे 27-28 अप्रैल को, क्योंकि शंघाई सहयोग संगठन का रक्षा मंत्रियों का बैठक होने वाला है, तो वो आएंगे, तो इस संदर्भ में चर्चा होगी और जरूर, बहुत जरूरी है।
हमारे आसपास के जो भी देश है ना, उसके साथ सीमा विवाद को सुलझाना, क्योंकि जितना हम इसमें उलझे रहेंगे ना, हमारा विकास उतना ही बाधा बनेगा। तो सीमा सा, सीमा जो साझा हो रहा है उन देशों के साथ जो भी समस्या है सुलझाने का प्रयास सरकार करती रही है और करती रहेगी। तो इसी में अगला कड़ी है, तो इस अठारहवें दौर के बारे में आप लोगों को जानकारी होनी चाहिए, अतिरिक्त नहीं है। चलिए अब है कि एक upsc के जीएस पेपर थ्री में आएगा आधिकारिक संरचना के बारे में कि नई गति सीमा संघ रोड साइन ढांचा बदलने का प्रयास किया गया है, क्योंकि यह ढांचा है ना बहुत पाँच साल पुराना हो चुका था। एक्सप्रेसवे और नेशनल हाईवे जो समेत सही तरह के तरीके सड़क अधिकतम गति सीमा प्रस्ताव को मंजूरी दी गई है। आप देखते होंगे बहुत जगह साइन बोर्ड नहीं मिलता होगा, हाईवे पर बहुत जगह आप लोगों को देखने को मिलता होगा। यह सवाल उठा कि वाहन चालक को गति सीमा को लेकर आगाह करने के लिए क्या किया जा रहा है, तो ये सब प्रयास किए जा रहे हैं आधिकारिक संरचना में। आधिकारिक संरचना करने का मतलब अवसंरचना निर्माण, सड़क सुरक्षा की बात की जाएगी, वहाँ की बात हो रही है। ये सब मिस मैच मत होइए। भारतीय रोड कांग्रेस एक संस्था मानक द्वारा जो रोड बनाया जाता है, रोड साइन बनाया जाता है, उसके द्वारा ये बातें की गई, एकरूपता लाने की बात की जा रही है। ओवर स्पीडिंग के जितने भी चालान करते हैं, ध्यान रखिएगा, जितने भी चालान करते हैं उसमें पचहत्तर प्रतिशत अधिक इसलिए नहीं भरे जा रहे हैं क्योंकि वाहन चालकों गति सीमा को बताने वाले बोर्ड साइन है ही नहीं। अर्थात कैसे कितना जाना, देखिए बोर्ड साइन का मतलब क्या होता है। देखिए आपको दिया गया चौड़ी सड़क, हॉर्न निषेध, बाएं मुड़े ने सरकारी सड़क प्रवेश निषेध, तीव्र ढलान, गति सीमा पचास किलोमीटर पर आवर, टी चौराहा, टी चौराहा जैसे ऐसा एक हाईवे आ रहा है जिससे एक हाईवे ऐसे जा रहा है पूरब से पश्चिम, एक हाईवे दक्षिण से उत्तर जा रहा है, इसी को टी टी आपको चौराहा बोला जाता है, या उत्तर से दक्षिण जा रहा है और एक पूर्व से पश्चिम जा रहा है। इस तरह का जो टी बनता है, टी आकार का जो भी चौराहा बनता है उसके लिए टी चौराहा है। एक तरफा ट्रैफिक है, अर्थात वन वे कॉन्सेप्ट है, यहाँ पर वन वे ही जा सकता है, ऐसा सड़क होता है जैसे वन वे ही जा सकता है एक ही तरफ से, या या आपको उत्तर से दक्षिण जाए या पूर्व से पश्चिम, ऐसा सड़क है तो पूर्व से पश्चिम जाए या पश्चिम से पूर्व ही जाए, एक ही तरफ से ट्रैफिक, वन वे ट्रैफिक होगा। गोल चक्कर है, अर्थात एक गोलंबर यहाँ पर गोल चक्कर आपको मिलेगा। अति अवरोधक है, कुछ अवरोधक दिया हुआ है सड़क पर। इस प्रकार के साइन बोर्ड आपको लगातार निश्चित दूरी पर देना जरूरी हो जाता है। इसके लिए एक नियम कानून बना है सड़क सुरक्षा में। तो आपसे प्रश्न यहाँ पूछा जा सकता है कहीं भी, यह बहुत छोटी बात है, पर सड़क सुरक्षा में साइन बोर्डों का उपयोग कैसे कैसे हम प्रासंगिक बना सकते हैं, तो इसके लिए आपको ये सब चर्चा करनी होगी। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग। आज की नोट्स नहीं है पर वैचारिक तौर पर बहुत से बातें आप लोगों को सामने मिलेगी। देखिए हमारे संविधान का न्यू और संवैधानिक व्याख्याओं व्याख्याओं का जो न्यू है केशवानंद भारती का कल पचास वर्ष पूरा हो गया है, तो ध्यान रखिएगा। अवसंरचना के बारे में upsc का जीएस पेपर टू न्यायिक निर्णय के संदर्भ में जो टॉपिक होता है उसमें यह प्रश्न पूछा जा सकता है। और केशवानंद भारती से कौन upsc का कैंडिडेट और पीसीएस स्टूडेंट या अन्य भी स्टूडेंट जो अभ्यर्थी हैं केशवानंद भारती वाद से परिचित नहीं है।
हाल ही में 2020 में केशवानंद भारती जी का निधन हो गया था। तो इस सब संदर्भ में देखिए, ध्यान रखिएगा, आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। और मैं आप लोगों को जब पॉलिटी की क्लास में जब कवर कर रहा था तो याद होगा आप लोगों को, उसमें यूपीएससी सीएससी बैच वाले क्लास में मैं एक बात बोला था, तो आप लोग को याद होगा, जैसे बयालीसवां संविधान संशोधन मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोला जाता है, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोला जाता है ना, वैसे ही केशवानंद भारती को मैं क्या बोलता हूँ, नवीन संविधान का स्वरूप। इनमें उन लोक कल्याणकारी कॉन्सेप्ट को डेवलप किया जा रहा है, लोक कल्याणकारी जो अवधारणा है उसके लक्ष्य है उसको निर्धारित किया जा रहा है, उसमें शामिल किया जा रहा है, जो एक नवीन संविधान का निर्माण कर रहा है। आने वाले 20-25 सालों बाद आपके किताब लेवल में ये केशवानंद भारतीवाद एक महत्वपूर्ण अलग ही, जैसे बयालीसवां संविधान संशोधन में आपको बहुत से मिनी कॉन्स्टिट्यूशन संशोधन देखने को मिले थे ना, ऐसे यहाँ फेयर लिस्ट आपको देखने को मिल जाएगा। इस संशोधन के द्वारा, इस ढांचा के द्वारा संविधान के सभी प्रारूप पर, सभी प्रारूप पर है ना, जो मौलिक अधिकार के संदर्भ में यदि युक्तियुक्त प्रतिबंध लगा रहा है उसको हम प्रसंगत कर सकते हैं और कुछ भी संविधान में मौलिक अधिकार से विपरीत बातें नहीं की जाएगी। तो ये बातें की गई है मौलिक अधिकार के ढांचा के संदर्भ में। इस निर्णय में क्या किया गया था, 24 अप्रैल को, ध्यान रखिएगा, दो हज़ार उन्नीस सौ तैंतालीस को सुनाए गए फैसले में ऐतिहासिक फैसला शीर्ष अदालत ने क्या किया था, सात छः का बहुमत, ध्यान रखिएगा कितना कड़ा मुकाबला था, तेरह जज थे जिसमें सात पक्ष में थे, छह विरोध में थे। तो फिर भी इस फैसले के बाद बहुत से जो विद्वान थे उन्होंने समर्थन किया था। यह बहुत जरूरी था, जो तत्कालीन रूप से वाद विवाद हो रहा था, मैं उसका लिंक आपको शेयर कर दूंगा, केशवानंद भारती वाद का जो कॉन्सेप्ट आया था और उसमें कैसे इस वाद ने कैसे हमको ब्रिटिश न्यायिक व्यवस्था जो मॉडल था उससे अलग हटाते हुए अमेरिकी न्यायिक मॉडल की ओर प्रतिस्थापित करता, उसके बारे में चर्चा करनी थी। जिसमें ब्रिटिश मॉडल क्या बोलता है, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के तहत हम निर्णय देंगे, और अमेरिकी मॉडल क्या कहता है, हम विधि सम्मत निर्णय देंगे। तो इस संदर्भ में ये चीज़ें कैसे हुआ था उसके लिए वीडियो आपको एनालिसिस किया गया है, क्लासेस ली गई, मैं उसका लिंक शेयर कर दूंगा, आप उसे जरूर देख लीजिएगा, वहां से कवर हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा तीन सौ अड़सठ के तहत जिसमें संविधान संशोधन की बात करता है, संसद को देता है संविधान संशोधन का अधिकार, लेकिन उसे मूल ढांचे में प्रभावहीन करने का अधिकार नहीं है। फैसले में यह कहा गया था कि संविधान के हर प्रावधान को संशोधित किया जा सकता है, लेकिन उससे संशोधन के लिए यह न्यायिक समीक्षा के अधीन होगा। संविधान का मूल आधार और मूल ढांचा बना रहे, अर्थात संविधान जिस संविधान में जो मौलिकता बनाई गई है, मौलिकता जिस रूप में है उसको किसी भी रूप से प्रभावित नहीं कर सकते। जैसे मौलिकता के बारे में बात की गई, उस समय उस समय बातें की गई थी कि मूल संरचना में क्या है, दर्शन संविधान का सर्वोच्चता है, कानून का शासन है, शक्तियों का पृथक्करण है, न्यायिक समीक्षा है, पंथ निरपेक्षता है, संघवाद है, व्यक्ति की व्यक्ति की स्वतंत्रता और गरिमा है, राष्ट्र की एकता अखंडता आदि उस समय मौलिक अधिक मौलिक ढांचा के संदर्भ में बातें की गई थी। यह समय के साथ और भी जुड़ता गया, जैसे स्वतंत्र निष्पक्ष चुनाव जुड़ा, फिर और भी मौलिक ढांचा के संदर्भ में बात फेयर लिस्ट आपको 20-25 फेयर लिस्ट मिल जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, उस क्लास में मैं सारे चीज़ों पर कवर किया हूँ, उस लिंक को मैं जब दे दूंगा तो आप लोग उसे देख लीजिएगा। बस ध्यान रखिएगा, यह आपके लिए जब भी बात की जाएगी न्यायिक प्रक्रिया में मौलिक अधिकार की, युक्तियुक्त प्रतिबंध की, मौलिक कर्तव्य की बात की जाए, राजनीतिक निर्देशक तत्व की बात की जाएगी, या शासन प्रशासन को बेहतर बनाने के लिए न्यायपालिका की भूमिका की बात की जाएगी, इस केशवानंद भारती वाद की चर्चा की जाएगी। ध्यान रखिए, भारतीवाद जो केशवानंद भारतीवाद का फैसला है उसकी चर्चा वहां अपेक्षित हो जाएगी, तो इसको बेहतर तरीके से करिएगा। हमारे जो 1973 के बाद की जो स्थिति है ना, ये और न्यायिक सक्रियता के संदर्भ में, न्यायिक सक्रियता के संदर्भ में यह कॉन्सेप्ट आधार है, तो इस आधार को अच्छे तरीके से आप लोगों को कवर करना है ताकि इसका सिलेक्शन आपको बेहतर तरीके से हो सके। मिसमैच मत कीजिएगा, और बहुत सी चीज़ें मैं पहले ही कवर किया हूँ तो उसे वीडियो लिंक में देख लीजिएगा। नेक्स्ट है, पहली कक्षा के दाखिले में उम्र में केरल राज्य कई सहित कई राज्य अड़ गए हैं। जैसे केरल राजस्थान ने उम्र सीमा क्या बोला है कि हम 5 वर्ष ही रखेंगे, और नई जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है जो हाल ही में चर्चा मैंने किया है, 2-3 दफ़ा हो चुका है चर्चा, गुजरात हरियाणा कर्नाटक जैसे राज्य क्या बोल रहे हैं हम 6 रखेंगे। तो ध्यान रखिएगा 22 ऐसे राज्य जो पहली कक्षा में दाखिले की उम्र के लिए 6 वर्ष की उम्र सीमा निर्धारित किए हुए पहले से, जबकि बाकी राज्यों में 22 के अतिरिक्त जितने भी राज्य वहाँ या तो 5 साल है या तो 5.5 साल है, केवल 1 वर्ष और 6 महीने का अंतर के लिए विवाद चल रहा है। तो देखिए डिस्प्यूट कितना जल्दी समाप्त होता है, उसे केवल PT फैक्ट के तौर पर इसे याद रखना है। कहीं प्रश्न पूछ दे उम्र सीमा क्या है, जो भी विवाद होता है वहीं से प्रश्न पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे केस स्टडी। यहाँ देखिएगा एक केस स्टडी मेक्सिको का दबदबा टूटा टूटा और पश्चिमी जो एशिया में पंजाब की मिर्च की चर्चा हुई। देखिए अगर बेहतर प्रबंधन हम लोग करते हैं, बेहतर संसाधनों का बेहतर उपयोग करते हैं और जो अवसंरचना हमारा है इंफ्रास्ट्रक्चर उसका बेहतर प्रबंधन करते हैं, तो हम एक नज़ीर पेश करने वाले उदाहरण प्रस्तुत करते हैं। जब सिल्क रोड में जब ये पंजाब फिरोजाबाद आया करता था, सिल्क रोड सटा पंजाब सिल्क रोड के जब प्रा-, प्राचीन काल में सिल्क रोड का था, देखिए इंडिया का मैप मैं आपको बनाता हूँ, उसके बाद सिल्क रोड देखिए चीन से स्टार्ट होता था, आपको पाकिस्तान होते हुए, आपको जो पाकिस्तान होते हुए आपको इंडिया होते या यूरोप के यूरोप के क्षेत्रों में जाता था, अरब क्षेत्रों में, ये सिल्क रोड कहा जाता था। ध्यान रखिएगा इस सिल्क रोड में फिरोजाबाद आता था। तो यह उस समय क्या होता था, व्यापार के लिए, भारतीय क्षेत्रों के व्यापार के लिए यह मार्ग माना जाता था और हमारे वस्तुओं को वहाँ पर ले जाके बेचा जाता और बहुत से पैसे कमाए जाते थे। पर समय के साथ यह बदलाव होता गया, बदलाव आपको देखने को मिला जिसमें हम पिछड़ते गए। और ध्यान रखिएगा जैसे ही इस पर काम किया गया बेहतर प्रबंधन के साथ, तो हमने ये स्थिति प्राप्त की कि अपने भी उत्पाद को हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, राष्ट्रीय स्तर पर तो है ही मिर्च के बारे में, तो परंतु आपको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी इसकी ख्याति प्राप्त कर सकते हैं। तो इसके लिए केस स्टडी आपको यहाँ देता है। किसी भी पिछड़े हुए पिछड़े हुए अगर सामग्री है, ध्यान रखिए सामग्री इसलिए मैं जोड़ा हूँ यहाँ पर, हो सकता है यहाँ पर आपको प्रशासन की बात कर दे, शासन की बात कर दे, या व्यापार की बात कर दे, या आपको कौशल विकास में मानव संसाधन की बात कर दे। तो इसलिए इन सभी में अगर हम बेहतर प्रबंधन करेंगे तो इसी प्रकार के लक्ष्य प्राप्त कर सकते हैं। तो केस स्टडी के तौर पर इन सब चीज़ों को यूज जरूर कीजिएगा। कहीं भी अगर इस प्रकार के प्रश्न पूछे तो आप इसे यूटिलाइज कर सकते हैं। देखिए, सिर उठाता हिंदू फोबिया, मैं कुछ चीज़ों को स्पष्ट कर दूं पहले, उसके बाद इसके संदर्भ में एनालिसिस करूंगा कि हिंदू फोबिया हो, इस्लामी फोबिया हो, क्रिश्चियन फोबिया हो, यह जो विचारधारा है ना, उन लोगों के द्वारा दिया जाता है जो जिसकी मानसिक क्षति हुई रहती है। मैं पहले ही शब्दों में बोल देता हूँ, मानसिक क्षति हुई रहती है। किन्हीं को हिंदू से डर लग रहा है तो उसकी मानसिक क्षति हो चुकी है, किसी को इस्लाम से दिक्कत हो रहा है उनकी भी मानसिक क्षति हो चुकी है। सभी देखिए, हिंदू में भी सभी लोग भी आपको उस प्रकार के मानसिक प्रवृत्ति के लोग नहीं है, इस्लाम में भी नहीं है, आपको क्रिश्चियन में भी नहीं है, पर कुछ लोग मान लीजिए हिंदू में एक से दो परसेंट, मुस्लिम में चार से पाँच परसेंट, क्रिश्चियन में दो से तीन परसेंट आपको ऐसे लोग होंगे जो इस प्रकार के विचारधारा को बढ़ावा देते हैं कि हमें सामने वाले से डर लगता है, तो डर लगता है या वैचारिक तौर पर हम चीज़ों को कवर करते हैं। पर हालिया घटनाक्रम में जब उन्नीस उन्नीस जब एलपीजी का ग्लोबलाइजेशन का, जब एलपीजी का जो कॉन्सेप्ट आया, जब वैश्विक ग्लोबलाइजेशन जब हुआ, याद रखिएगा खासकर आपको इन शब्दों, फोबिया शब्द है ना, खासकर उसी वर्ग के लिए इंपॉर्टेंट बन गया जो है ना वैचारिक रूप से ना अपने आप को इंस्पेक्ट करना चाहते थे उनके लिए। जैसे अब ऐसा नहीं है बिल्कुल कि इस फोबिया से केवल विपरीत वाले लोग ही प्रभावित है या इस्लामोफोबिया से इस्लाम के विपरीत धर्म वाले भी प्रभावित है, ऐसा नहीं, या क्रिश्चियन वाले लोग क्रिश्चियन के विपरीत धर्म पंथ जो भी है लोग वो प्रभावित है, बिल्कुल में इसमें हिंदू फोबिया से हिंदू फोबिया के लोग भी प्रभावित हो देखने मिल रहे हैं। इस्लाम फोबिया जैसे अरब कंट्री में सीरिया से, सीरिया आपको ईरा, ईरान, इराक, जितना भी नाम ले, अभी सूडान में देखिए गृह युद्ध चल रहा उसमें इस प्रकार के कॉन्सेप्ट आपको देखने को मिल जाएंगे, या क्रिश्चियन में आपको देखने को मिले, यूरोप पूरा इसी से प्रभावित था।
तो ध्यान रखिएगा कि आप एक मानव संस-, मानव सभ्य मानव संस्कृति का निर्माण करना हो ना, तो आपको सबसे बेहतर विकल्प की तलाश करनी होगी और सभी के बेहतर विकल्प है उसको है ना अपने में समाहित करना होगा। और आप सभी से बच सकते हैं, पर मानवीय जो प्रकृति है, प्रकृति से नहीं बच सकते, प्रकृति की संरचना से नहीं बच सकते। सबसे पहले इंपॉर्टेंट फैक्टर आपको ये समझने की जरूरत है। अब चलिए हम लोग आते हैं लेख पर। देखिए, इसलिए कहा जा रहा है ना, हिंदू फोबिया जैसा कॉन्सेप्ट आपको हाल ही में संयुक्त राष्ट्र में इसके संदर्भ में देखे होंगे, चर्चा आई थी। हाल ही में वैचारिक तौर पर लोग द्वारा विभिन्न प्लेटफॉर्म पर उठाया जा रहा है। तो हाल ही में एक क्या हुआ है, चर्चा हुआ है कहाँ पर, इंग्लैंड के, इंग्लैंड में एक आपको जैक्सन सोसाइटी है, हेनरी जैक्सन सोसाइटी है, संस्था है जो ब्रिटेन में छात्रों और उनके अभिभावकों के बीच कराए गए एक सर्वे में सामने आया है कि हिंदू फोबिया एक कॉन्सेप्ट डेवलप हुआ, जिस बेलगाम अभियान है जिस पर देश चिंता में है। तो सर्वे में करने वाली संस्था के अनुसार ब्रिटिश स्कूलों में जो हिंदू के विरुद्ध भेदभाव के पड़ताल करने वाले यह एक प्रकार का सर्वे था, जिसमें किस प्रकार से व्यवहार किया जा रहा है हिंदुओं के प्रति, इसकी चर्चा की जा रही है। तो यहाँ पर हिंदुओं को लेकर फैलाई जा रही घृणा को रोकने के लिए स्कूल कितने असहाय हैं, इसके संदर्भ में चर्चा की गई थी। सोचिएगा, समझने की जरूरत है। एक पृथ्वी एक संरचना है, उसमें विभिन्न लोग रह रहे हैं और वो लोग अपने में आपस में लड़ना चाहते, झगड़ना चाहते, केवल इसलिए कि आपकी प्रभुसत्ता कायम हो सके। पर आप ये नहीं समझ रहे हैं कि यह पृथ्वी का अंतिम समय भी है, आपको बचाना है। जलवायु परिवर्तन जैसे मुद्दे आपको देखने को मिल रहे होंगे, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कि हम आपस में मिलकर उन लक्ष्यों को प्राप्त कर सके जिससे प्रकृति बच सके। अब मान लीजिए मैं एक कॉन्सेप्ट आप लोगों को बताता हूँ। मान लीजिए पूरे विश्व में, संपूर्ण विश्व में, मान लीजिए ये विश्व है, इसमें केवल हिंदू हो जाए, केवल मुस्लिम हो जाए, ठीक ना, केवल ईसाई हो जाए, या अन्य जो भी लोग हैं केवल हो जाए, केवल वही लोग रहे, तो क्या सिस्टम जो है, विविधता का जो सिस्टम है, क्या वो डेवलप हो पाएगा? सोच के देखिएगा। उसके बाद किसको मारिएगा, काटिएगा या किससे डरिएगा, सोच के देखिएगा ना। आज से सौ साल बाद फिर अपने में ही मार काट शुरू हो जाएगी, अपने में लोग एक दूसरे का चीरहरण करना शुरू कर देंगे। तो इस स्थिति मत पूछिए, जीवंत रहने की कोशिश कीजिए, एक अच्छे सभ्य समाज का निर्माण करने का प्रयास कीजिए। जो भी लोग सुन रहे हैं मेरी बातों को, आज के बाद इस चीज़ को समझिएगा। मान लीजिए केवल हिंदू ही विश्व में हो जाए, केवल मुस्लिम ही विश्व में हो जाए, केवल ईसाई ही हो जाए या कोई अन्य भी, केवल वही लोग आ जाए, तो क्या आपको लगता है कि आप विविधता जैसे कॉन्सेप्ट को अपना पाइएगा? बिल्कुल नहीं अपनाइएगा। उसके बाद फिर से हम लोग वही प्रवृत्ति में आएंगे जो हम लोग मानव के विकास के क्रम में देखे थे। कैसे पहले मानव एक दूसरे को मार काट के खाते थे, याद है ना, वैसे ही आ जाएंगे। क्योंकि जब लड़ाई होती है ना, लड़ाई विचारिक रूप से या शारीरिक रूप से लड़ाई होती है तो क्षति है ना आपको तत्कालिक नजर आएगी, पर उसका प्रभाव है दीर्घकालिक होगा, जो है ना वो आपके ही कॉन्सेप्ट को डैमेज कर देगा। जैसे आप याद होगा, जैसे आपको यहाँ पर एक चीज दिखा रहा हूँ, बच्चों के मुस्लिम, हिंदू बच्चों को मुस्लिम छात्र द्वारा काफिर कहता है। तो काफिर क्या है, काफिर का कॉन्सेप्ट क्या आया था इस्लाम में कि अपने गलत नीतियों के संदर्भ में उत्थान करना है, उसके विरुद्ध जाकर विरोध में आना है और हमको काफिर बन के चीज़ों को कवर करना है। मूल इस्लाम में ये बातें की है, पर सत्ता के हस्तांतरण ने और लोगों के व्याख्याकर्ता के द्वारा काफिर को है ना एक वर्ग विशेष के साथ जोड़ दिया गया कि हाँ ये सामने वाला है ना काफिर, अगर तुम्हारे इस्लाम को नहीं मानता है तो तुम वो काफिर है, उसकी है ना क्या करना है, उसको अपने में वापस ला ले आना है या उसका उसका अंत कर दो तो तुम्हें जन्नत प्राप्त होगा, बहत्तर हुर प्राप्त होगा। इस्लाम में ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, जहां तक मैंने पढ़ा है, मैंने समझा हूं उन चीज़ों को। पर यह बाद के राजनीतिकरण में यह सामने आ गया आपको। ऐसा ही मैं कल एक वीडियो देख रहा था इसी संदर्भ में, तो याद रखिएगा कहाँ तक है सही है कहाँ तक गलत है सोच के देखिएगा कि हिंदू पर्व त्योहारों में विश किया जाता है, सभी को विश करता है हिंदू के लोग, हिंदू वर्ग के लोग हैं, सभी धर्म हो, ईसाई के हो या तो इस्लाम के हो या कोई भी पंथ के हो, इस्लाम आपको क्या कहा जाता है, विश किया जाता है। हैप्पी ईद हाल ही में आपको सबको सुनने को मिला होगा, हैप्पी ईद, गले मिले होंगे। पर मैंने कल एक वीडियो दो चार लोगों का जो मुस्लिम व्याख्याता है, अब नामी गिरामी, मैं उनका नाम नहीं लूंगा, आप लोग वीडियो सर्च कीजिएगा जरूर यूट्यूब पर। उनके द्वारा क्या बोला जा रहा है कि हम हिंदू पर्व त्योहारों को विश नहीं करेंगे, जैसे happy Diwali same to you जो बोला जाता है वो, या happy Durga same to you बोला जाता है, या अन्य इसी प्रकार से हिंदू, वो इसलिए बोला जा रहा है कि देखिए मानसिक क्षति कहाँ तक पहुंच सकती, सोच के देखिएगा, आप लोग स्वयं आकलन कीजिएगा मानसिक क्षति का स्तर कहाँ तक पहुंचा हुआ है। इस व्यक्ति विशेष द्वारा जो लगभग दस बीस हजारों लोगों को है ना अपना भाषण सुना रहा, अपनी धार्मिक व्याख्याएं कर रहा, उसमें ये बातें की जा रही है, जिसमें ये बोल रहा है ना सेम टू यू नहीं बोलना, वो माने या ना माने, आपको मैंने बोला है विश करने के लिए, सोच के देखिएगा। एक सभ्य समाज के निर्माण करने के लिए दोनों के बीच वैचारिक रूप से है ना आदान प्रदान होना चाहिए, संस्कृतियों का, सभ्यताओं का, वैचारिक मतों का। अब एक तरफा अगर कोई कर रहा है तो इसका मतलब सोचिए कि पूरी दाल ही काली है, यहाँ पर कॉन्सेप्ट यही आ जाता है। अब किसी धर्म विशेष धर्म गुरु द्वारा ये बातें अपने अनुयायियों को बोला जा रहा है कि हिंदू धर्म जो भी पूजा होता है उसको विश मत करो, ठीक ना, विश मत करो। और बोलना है तो यूट्यूब बोल दो, अर्थात तुम्ही को मुबारक हो। हमारे इस्लाम में ये सब कॉन्सेप्ट नहीं है। कहाँ तक ये सही है मैं इस पर रिसर्च करूंगा तो मैं इस पर बताऊंगा। पर यह ऐसा विचारधारा अगर इस्लाम में भी इस, इस विचारधारा को बदलने की जरूरत है। रीजन इसके पीछे क्यों है पता है? मान लीजिए आप आज विश नहीं कर रहे हैं, ठीक ना, आने वाले सौ साल दो सौ दो सौ साल के बाद अगर इधर से भी विश नहीं होना लगे ना, अगर जो धार्मिक स्वतंत्रता की बात की जाती है और हम लोग सेकुलरिज्म की बात करते हैं, अगर इधर से हिंदू पक्ष से भी नहीं होने लगा ना, तो ये बीच का जो दीवार है ना और ऊंचा होता जाएगा और विवाद और भी बड़ा होता जाएगा। इसलिए चाहिए कुछ है ना मानवीय स्वभाव आपके में होने चाहिए। आपके धार्मिक ग्रंथ जरूरी नहीं है कि उस दिशा में हर चीज को व्याख्यात करे, आपके पास मानवीय स्वभाव भी होना चाहिए कि हम एक घर में रह रहे हैं, एक परिवार के साथ रह रहे हैं, तो हमारे पास वैचारिक मत कैसे होने चाहिए। अगर मान लीजिए सिंपल सा एग्जाम्पल आप सोचिएगा, आपके घर में पांच लोग रह रहे हैं, पांचों के एक सम्यक विचारधारा चल रहा है तो वो घर बहुत ही मजबूत होगा। सम्यक विचार अर्थात मध्यम मार्ग वाला। अगर किसी विशेष पांच ये घर है, मेन मेन मेंबर है, मेन मेंबर का विचारधारा से इतर चारों अगर कोई भी चल रहा है, चारों चल रहा है, तो ये घर तुरंत टूटेगा, उसकी नींव तक समाप्त हो जाएगी। यही कॉन्सेप्ट हमारे वैश्विक नेतृत्व में देखने को मिला, जिसका एग्जाम्पल आपको इस्लामोफोबिया आपको नजर आता होगा, हिंदू फोबिया नजर आता होगा, क्रिश्चियन फोबिया नजर आता होगा, और इसका राजनीतिकरण आपको अधिक देखने को मिला होगा। इसी के संदर्भ में आपको चीज़ें पढ़ने को मिलेगी। मैं इसलिए बातें बोल रहा हूँ ना, और ये क्यों है इस्लामोफोबिया जैसा कॉन्सेप्ट है, हिंदू फोबिया जैसा कॉन्सेप्ट है, या क्रिश्चियन फोबिया जैसे कुछ लोगों के द्वारा कुछ लोगों के द्वारा सामने वाले से डर लगने लगता है। अब है ना, यह जरूरी नहीं है ना कि कुछ लोगों के कारण संपूर्ण को कटघरे में खड़ा कर दिया जाए, यह भी तो नहीं हो सकता है। तो इन सब चीज़ों को समझने की ज़रूरत है और समझाने की ज़रूरत है। तो प्रयास कीजिए कि मिलजुल के रहिए, एक बेहतर सिस्टम बनाने का प्रयास कीजिए तो उन्नति होगा। बाकी चीज़ें लिखी गई हैं, आप देख सकते हैं। अब नए युग में प्रवेश कर रहा है अंतरिक्ष क्षेत्र, इसे आप लोग आज सारे पॉइंट को वीवीआई तरीके से नोट डाउन कर लीजिएगा, क्योंकि यह upsc के जीएस पेपर टू अंतरिक्ष और प्रौद्योगिकी के संदर्भ में टॉपिक आएगा। इसरो और भारत का अंतरिक्ष क्षेत्र कैसे विकास कर रहा है उसके बारे में चर्चा की गई है। इसमें देखिए, हाल ही में आपको भारतीय अंतरिक्ष नीति 2023 मंजूरी मिली है। उसमें अंतरिक्ष अनुसंधान निर्माण और कार्य संबंधी भारतीय जो इसरो है अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, उसके संचालित किए जाएंगे। साथ ही सेवा और उत्पाद के लिए, अंतरिक्ष उत्पाद के लिए निजी सेक्टरों को बढ़ावा देने की बात की गई थी। 2020 में एफडीआई 100% दिया गया सरकार उपग्रहों के स्थापना में और संचालन में। बाकी रणनीतिक जो संरचना होगा उसमें अभी एफडीआई नहीं दिया गया, ध्यान रखिएगा। उपग्रहों के स्थापना अर्थात निजी सेक्टर को भी बढ़ावा दिया जाएगा संचालन में, जैसे स्पेस एक्स आपको नासा के संदर्भ में देखने को मिलता है ना अमेरिका में, एलन मस्क का, वैसे ही भारत में भी आपको एक एजेंसी, निजी एजेंसी जो हाल ही में प्रक्षेपण किया था उसकी भूमिका, ऐसे ही आपको देखने को मिलेगा। डेढ़ सौ स्टार्टअप आपको इस क्षेत्र में बढ़ावा मिला। ये सब चीज़ें आपको चर्चा में रखिएगा। वैश्विक अंतरिक्ष बाजार में अभी भी भारत का योगदान चार प्रतिशत से भी कम है, तो ध्यान यह रखना है ना कि लगातार दस परसेंट तक कैसे इस नीति मील का पत्थर साबित होगी, हम दस प्रतिशत लक्ष्य कैसे प्राप्त करेंगे, इसके संदर्भ में चर्चा की गई है। और स्वदेशी उपग्रह जो है, स्वदेशी उपग्रह है, एक सेकेंड होल्ड कीजिएगा, इकतालीस मिनट हो गया है। दो हज़ार सत्रह में कीर्तिमान स्थापित किया था इसरो ने एक सौ चार उपग्रह को एक साथ भेज के, जो विश्व में अभी तक कीर्तिमान है, ध्यान रखिएगा, जिसमें स्वदेशी एक सौ स्वदेशी उपग्रह थे और बाकी जो तीन थे वो विदेशी थे, जिसमें राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र कार्यालय के द्वारा अनुसार दो हज़ार दस तक हर साल में साठ से सौ सैटेलाइट लॉन्च किए जाते हैं, ध्यान रखिएगा, वैश्विक आंकड़ा यह है। साथ ही में हाल ही के वर्षों में इसमें तेजी आई है, दो हज़ार बीस में लगभग बारह सौ तिरासी उपग्रह लॉन्च किए गए, ध्यान रखिए दो हज़ार बीस में। कुछ दशक पहले वैश्विक अंतरिक्ष क्षेत्र में कुछ देशों का वर्चस्व था। हाल में दो हज़ार बीस के अंतरिक्ष व्यापार में नाइन पॉइंट सिक्स अरब डॉलर था भारत का व्यापार, भारतीय अंतरिक्ष व्यापार। और साथ ही साथ याद रखिए भारत की निजी सहभागिता दो हज़ार पच्चीस तक बढ़ाकर तेरह अरब डॉलर हो जाएगा। वैश्विक अंतरिक्ष अर्थव्यवस्था में दो हज़ार पचास, दो हज़ार बीस में चार सौ पचास अरब डॉलर थी और दो हज़ार पच्चीस तक छह सौ अरब डॉलर थी। देखिए ये आंकड़ा आपको ऐसे बना लेना है, पाई चार्ट डायग्राम यूज करके आप कैसे भी बना सकते हैं, आप इस तरह भी बना सकते हैं, ठीक ना। दो हज़ार पच्चीस तक कितना था, साठ सौ अरब था, या इस तरीके से आप बना सकते हैं, ज़्यादा बेटर होगा ये वाला बनाइएगा, ठीक ना। दो हज़ार बीस लिख लीजिएगा, दो हज़ार पच्चीस लिख दीजिएगा, यहाँ पर कितना है चार सौ पचास है, यहाँ छः सौ है। ऐसे ही भारत का लिख लीजिएगा, ठीक ना, कितना है किस तरह, ठीक ना, ये ज़्यादा बेहतर आंकड़ा होगा, इस तरह से यूज़ कीजिएगा डायग्राम बनाने में। दो हज़ार चौदह में भारत विश्व की पहली बार क्या किया सफलता, वो मंगल पहुंचना सबसे पहला देश बन गया, पहली सफलता प्राप्त कर ली थी। दो हज़ार सत्रह में एक सौ से अधिक उपग्रह भेजने वाला विश्व का पहला देश बना। हाल ही में इसरो ने रीजनल आपको ली लॉन्च जो R L R L V जो लॉन्च व्हीकल लॉन्च किया था, जिस पर न्यूज एनालिसिस किया गया है, वो भी बड़ी सफलता हासिल की, जिससे भारत में है ना अभी भी वैश्विक तौर पर सबसे कम खर्च खर्च होता है अंतरिक्ष भेजने, उपग्रह भेजने अंतरिक्ष में। अब इसके बाद और भी कम हो जाएगा, इसके लिए प्रयास किए जा रहे हैं। अब ध्यान रखिएगा इसके साथ साथ भी और भी द्वार खुले हैं अंतरिक्ष घुमाने में, अंतरिक्ष पर्यटन के क्षेत्र में। दो हज़ार चौबीस में हमारा रोबोट मानव और रोबोट भेजने का योजना है। खगोलीय क्षमता महाराष्ट्र के हिंगोली में लीगो नामक एक स्थापना की जा रही है, जो laser inter interferometer gravitational wave observatory है। इसके बारे में लीगो के बारे में मैंने चर्चा किया था पहले। ये सब चर्चा आपको ध्यान रखना है। अब उपग्रहों के प्रक्षेपण से मीडिया, इंटरनेट, फाइव जी, विमानन, रक्षा, रिटेल, एरोस्पेस आदि बहुत बढ़ावा मिलेगा। भविष्यवाणी, मत्स्य क्षेत्र, ये सब चीज़ें अपडेट हो जाएंगे और बेहतर तरीके से हम लोग उसका लाभ ले सकेंगे। ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम कवरेज, सामाजिक समस्या प्रबंधन आसान होगा। भारतीय क्षेत्रीय नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम और भी बेहतर तरीके से हम लोग कर सकेंगे। तो ये अगर प्रश्न पूछे लाभ क्या होगा इतना भेजने का, तो ये लाभ होगा, लक्ष्य क्या है ये होगा।
साथ में भारत के वर्तमान स्वरूप में क्या स्थिति है, इसके संदर्भ में उत्तर आपका ये हो जाएगा। अब चलिए कुछ प्रश्नों का उत्तर दीजिएगा। भारत का जो व्यापारिक जो संगठन है उसका नाम क्या है, अंतरिक्ष जो व्यापार करता है उस संगठन का नाम क्या है, जो इसरो उसके अधिकृत संस्था है, हाल ही में मैंने चर्चा किया था। निजी संस्था कौन था जिसने भारत, भारत के अंतरिक्ष यान में प्रवेश किया और हाल ही में उपग्रह प्रक्षेपित किया, सभी पर चर्चा पहले हो चुकी है, तो सबको आपको नजर रखना है, ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे देश में बढ़ती अकुशल जो युवा है। तो मैंने पॉजिटिव पॉइंट उस दिन दो, दो दिन आया था, चर्चा किया था, आज नेगेटिव पॉइंट है, इसको अच्छे तरीके से देख लीजिएगा। मैं उस, उस दिन भी बोला था कि जो सक्षम युवा है उसके पास असक्षम कौशल है। मैंने उस दिन कुछ बातें की थी, उसी का एक आंकड़ा दिया गया है, जिसमें एक देखिए इंडिया स्किल्स रिपोर्ट 2023 के अनुसार, ध्यान रखिएगा इस रिपोर्ट को अच्छे तरीके से राइट डाउन करिएगा आप लोग, के अनुसार 50% युवा ऐसे हैं जो नौकरी के लिए पर्याप्त स्किल कौशल नहीं है, यानी नौकरी करने के लिए जो हुनर चाहिए उसमें वो नहीं है। तो मैंने आप लोगों से कुछ प्रश्न पूछा था, उसका उत्तर जब भी दीजिए आंकड़ों के साथ दीजिए। देखिए आप शब्दों में लिख रहे हैं 10 लाइन बहुत बेहतर कोटेशन के साथ भी है ना, तो आपको मान लीजिए 10 नंबर का प्रश्न है ना, तो 5 हार्डली दिया जाएगा, 4.5 या 5 पर कुछ डाटा एनालिसिस कर दीजिएगा, कुछ डाटा के साथ केस स्टडी ऐड कर दीजिएगा, या कुछ भविष्य के डाटा जो लक्ष्य निर्धारित किए गए अगर उसको ऐड कर दीजिए, यही नंबर जानते हैं आपको 7 के करीब ला देगा, 7, 7.5, 8 नंबर आपको दिलाने में सहायक हो जाएगा। केवल इसलिए कि इस प्रकार के डाटा को आप केवल डाल देते हैं, अपने आंसर में पुट कर देते हैं। तो प्रयास कीजिएगा इस प्रकार से लेखन लिखने का। कोई भी टॉपिक आए, ऐसा नहीं है कि yukti ias पर आपको इतना चीज़ें मटेरियल करा दिया गया है कि आपका डाटा का कमी नहीं होगा। जो भी पुराने स्टूडेंट है कमेंट सेक्शन में बताइएगा, क्या आपको लगता है कि कोई भी टॉपिक ऐसा है जिसमें डाटा अभी तक आप लोग को नहीं मिला होगा, जिसमें है ना 10 लाइन नहीं लिखी जा सकती है, तो उस चीज़ को कवर करने का प्रयास किया। आप लोग सभी लोग आंसर राइटिंग सही कर रहे हैं, बस मेरा प्रयास यह है ना कि आप लोग जो लिखते हैं ना, कोई भी शब्द में लिख रहे हैं, वहाँ इस प्रकार से ना लिखने से अच्छा ये भी लिखिए, साथ में ये चीज़ कार्य करते जाइए, डाटा एनालिसिस करवाइए, पाई चार्ट डायग्राम या कुछ जो आपको यह रिपोर्ट आता है उसकी चर्चा करिए, तो आपका उत्तर और भी ऑथेंटिक बन जाएगा, ठीक ना। तो इन सब चीज़ों को करने का प्रयास कीजिएगा। देखिए skill India, India skills report आया है, उसको अच्छे तरीके से जब भी अकुशल या मानव संसाधन को बेहतर प्रबंधन की बात की जाए तो इस डाटा का यूज़ कर सकते हैं। तो आप लोग इस डाटा को अच्छे तरीके से कवर कर लीजिएगा। जिसमें पहली बार बात यह है कि भारत में रोजगार जो 50% युवा ऐसे हैं जो रोजगार योग्य नहीं है। अब ऐसे में स्नातक परास्नातक जो पीजी की हुई डिग्री उन, उनकी बात की जा रही है। और सबसे हैरानी वाली बात यह है कि ना जिन युवाओं के पास master of business administration MBA की डिग्री है, उनमें 40% युवा नौकरी योग्य नहीं है।
ठीक है ना। इसी तरह तमाम युवा कौशल स्किल्ड नहीं है, ये आपको एक देखने को मिलता होगा। साथ ही बहुत से छात्र के पास इंजीनियरिंग की डिग्री है, उनमें तैंतालीस प्रतिशत जो लोग हैं क्या है, bachelor of bachelor of commerce की डिग्री है, उनमें से चालीस प्रतिशत जिनके पास बैचलर ऑफ साइंस है, जिनमें तिरसठ प्रतिशत लोगों के पास क्या है, आई I T I की डिग्री है, अन्य कोर्स है जिसमें छियासठ प्रतिशत डिप्लोमा पढ़ाई करने वाले वाले बहत्तर प्रतिशत जिनके पास बैचलर ऑफ फार्मेसी की डिग्री है, उनमें तैंतालीस प्रतिशत लोग ऐसे हैं जिनके पास कोई भी नौकरी लायक नहीं पाए गए हैं। सोच के देखिएगा हमारा मानव संसाधन कैसे उपयोग हो रहा है। अब इसके पीछे दो तीन लॉजिक आप समझिएगा कि केवल सरकार का दायित्व नहीं होता है कौशल रोजगार देना, ठीक ना, केवल सरकार का ही दायित्व नहीं होता है कौशल रोजगार करना, यह व्यक्ति या व्यक्ति विशेष तक, संस्था संस्था विशेष तक यह जाता है कि हम बेहतर प्रबंधन कैसे करें। अब बताइए, देखा देखी इंजीनियर बनेंगे, बच्चे को कुछ और भी इच्छा है बनने का, पर माँ बाप का यह इच्छा है कि मेरा बेटा इंजीनियर डॉक्टर बने, और वो बेहतर तरीके से पढ़ाई नहीं कर पाता, कुछ खास नामी गिरामी कॉलेजों में नाम नहीं होता है तो प्राइवेट कॉलेज में जाते हैं। प्राइवेट कॉलेजों का ये हाल है कि केवल इंजीनियर पैदा कर रहे हैं, उसके रोजगार पैदा ही नहीं कर रहे हैं, तो वो क्या होगा, स्किल्ड रोजगार नहीं होगा, स्किल्ड इंजीनियर नहीं होगा। तो आपको देखते होंगे ग्रुप डी के एग्जाम में इंजीनियर फॉर्म भर रहे हैं, ये पीसीएस के लेवल में इंजीनियरिंग फॉर्म भर रहे हैं, ये upsc के एग्जाम में इंजीनियर फॉर्म भर रहे हैं, पर अपने जीवन का ये पहले इंजीनियरिंग करते हैं, पाँच साल तीन साल इंजीनियरिंग करते हैं, उसके बाद दो साल धक्के खाते हैं, उसके बाद चीज़ें समझ में आती है तो चलो सरकारी जॉब करते हैं। तो देखिए इस प्रकार संसाधन वेस्ट हुआ, मानसिक प्रताड़ना हुई, सामाजिक प्रताड़ना हुई, ये सब चीज़ें चलती है, उसके बाद वो सरकारी जॉब में आता है। और ये भी गारंटी नहीं है कि इनका नौकरी जल्द से जल्द हो जाए। ऐसे कुछ लोगों के एग्जाम्पल से आप ये बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं कि जो इन प्रकार के सेक्टर के जो लोग हैं वो अगर उन क्षेत्रों को छोड़कर अगर पीसीएस और upsc का रिजल्ट लेकर आ रहे हैं तो उनका सिलेक्शन हो जाएगा, यह गारंटी नहीं है। हाँ, हालांकि लोगों का चयन जरूर हुआ इसलिए कि संख्या बढ़ गई है तो आपको नजर आता होगा, और कुछ आपको चयन प्रक्रिया में डॉट्स तो आपको नजर आता होगा, इसके आपको इस प्रकार के लोगों का चयन लगातार अधिक हो रहा है, जो आपको इस प्रकार के सामग्री के इतर हटते हुए प्रशासन विशेषज्ञ की नियुक्ति करना चाहता है, अर्थात विशेषज्ञ इंजीनियरिंग के, एमबीए की या इस प्रकार से डॉक्टर का डिग्री लिए हुए, इस प्रकार का एक कॉन्सेप्ट डेवलप हो जो विवाद का कारण है, ये भी एक कारक आपको माना जा सकता है अधिक चयन होने का। तो ये सब चीज़ें ध्यान में रखिएगा। कुल मिलाकर यह है कि कुशल रोजगार की बात की जाए, कौशल रोजगार की बात की जाए, तो इन इंजीनियरों में एमबीए और अन्य भी जो क्षेत्र है, जो एक केवल साइंस, आपको केवल एक आर्ट्स लेकर बच्चा पढ़ाई कर रहा, उसके निस्बत में इस पर अधिक खर्च हुआ है, तो एक कौशल रोजगार के कॉन्सेप्ट पर नहीं खरा उतर पाया, इतने आंकड़े आपको दिए गए। अब याद रखिएगा, नहीं मिल पाती है, बेरोजगारी बढ़ती चलती जाती है और वर्तमान में आठ प्रतिशत की बेरोजगारी दर बढ़ गया। हाल ही में मैं एक कहीं टी स्टॉल पर था, किसी स्टूडेंट लोगों के साथ और कुछ अपने सीनियर लोगों के साथ था, उसमें मेरे सीनियर भी कुछ स्टूडेंट माने जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा, उसकी स्टॉल पर लगभग सबकी उम्र जो होगी तीस और बत्तीस के आसपास होगी।
और वो लोग के पास केवल इसलिए रोजगार नहीं है, केवल रोजगार प्राप्त करने सरकारी जॉब की तैयारी कर रहे हैं। बहुत से लोग upsc के इंटरव्यू दे चुके हैं, पीसीएस के इंटरव्यू दे चुके हैं, फिर भी वो इसी दौर में दौड़ रहे हैं कि मेरा सिलेक्शन हो जाएगा। अब मान लीजिए एक परसेंट भी अगर मान के चलिए इनका सिलेक्शन नहीं होता है, अगर दो चार लोग जो थे, लोग चार लोग थे, उनका सिलेक्शन नहीं होता, तो क्या वो पैंतीस, अभी मान लीजिए तीन साल और भी एग्जाम देंगे, पैंतीस वर्ष के बाद ये इनको रोजगार प्राप्त होगा? सोच के देखिएगा। अगर इनके पास कोई कौशल क्षमता नहीं है तो क्या करेंगे? यही स्थिति सारे देश के युवाओं का है, ठीक ना। इन चीज़ को समझिएगा, ऐसी नहीं ये आप, आप लोग भी अपने आप आसपास के लोग महसूस करते होंगे। अब ऐस एक रिपोर्ट और आया था कि पुरुषों की तुलना में शिक्षित महिलाएं रोजगार के लिए ज़्यादा योग्य मानी जाती है, इसके लिए बावजूद महिलाओं को पर्याप्त नौकरी नहीं मिलती है। दो हज़ार बाईस में जहां केवल सैंतालीस प्रतिशत पुरुष ही नौकरी के लिए नौकरी के लिए योग्य माने गए थे, तो वहीं पर दूसरी ओर लगभग चौवन प्रतिशत महिलाएं नौकरी के लिए योग्य थी, तो ये फिर भी उनको रोजगार तुलना में कम मिला है। तो ये सब आंकड़े यूनिसेफ के आंकड़े आए हैं, रिपोर्ट के अनुसार क्या बोला, लेबर मार्केट यानी श्रम बाजार में काम करने साढ़े पाँच करोड़ लोग ऐसे हैं जो ग्रेजुएट हैं, ध्यान रखिएगा, और जिसमें दो हज़ार तीस तक भारत में ऐसे युवा जो तीस करोड़ हो जाएगी, कम से कम दसवीं पास होंगे, पास होंगे, और उनके पास में आधे से अधिक युवाओं के पास न तो आधारभूत कौशल है, बेसिक स्किल्स है, और भविष्य में इन्हें कोई नौकरी मिलेगी। अब स्किल की बार बार बात हो रही है तो स्किल कहने का मतलब क्या होगा कि स्किल्ड, स्किल्ड जॉब की जरूरत, स्किल्ड जॉब है जहां पर स्किल्ड आपको किसी खास विषयगत आपको जानकारी होनी चाहिए। हो सकता है आपको किसी भी सेक्टर में स्किल्ड जॉब के लिए आपको आएगा वैकेंसी, तो स्किल्ड लेबरों की ज़रूरत होगी, स्किल्ड आपको प्रतिनिधियों की ज़रूरत होगी, तो वो पूर्ति ही नहीं हो पाता, तो आपको देखने को मिलता होगा ये सब समस्या है। रोजगार तो है पर लोग ही नहीं है, बाद में लोग हल्ला करेंगे कि मुझे जॉब नहीं मिल रहा है। तो ध्यान रखिएगा ये सब चीज़ें। देश भर में निजी स्तर पर विकसित हो रहे शिक्षण संस्थानों गुणवत्ता निमित्त जांच हो ताकि कुशल युक्त युवाओं को देश में कमी न रहे। अर्थात निजी संस्थान जो भी हैं उन पर एक बेंच जरूर बैठनी चाहिए कि आप किस प्रकार से युवाओं को ना निर्माण कर रहे हैं, इसके लिए होनी चाहिए। आईटीआई या एनआईटी जैसे अच्छे इंजीनियरिंग संस्थानों में एडमिशन नहीं मिल पाता तो वे निजी संस्थानों में रुक कर जाते हैं। ऐसे में इंजीनियर की डिग्री तो मिल जाती है, परंतु डिग्री के अलावा युवाओं के पास कोई कौशल और हुनर नहीं होता। यह सत्य बात भी है, ऐसे आप लोग आसपास भी देखते होंगे। ऐसे युवाओं के रोजगार अयोग्य होते हैं तब उन्हें बाजार में बेहतर नौकरी नहीं मिल पाती, नौकरी मिलती पर बेहतर नहीं मिल पाती, जिनका उनका जिनका उस प्रकार डिग्री होता है उस आधार पर नौकरी। अब सोचिए इंजीनियर पंद्रह हजार बीस हजार के नौकरी पर भी करने को तैयार है, सोच के देखिएगा स्थिति।
यही स्थिति आपको देखने को मिलता है। कौशल विकास के माध्यम से अधिकांश लोगों को श्रम बाजार से जोड़ा जा सकता है। ऐसा करने के लिए अधिक से अधिक लोगों को रोजगार उपलब्ध कराया जा सकता है। इसके लिए शिक्षण प्रशिक्षण की व्यवस्था में सामयिक परिवर्तन करने की जरूरत है। कुल मिलाकर हम निर्माण ही अच्छा करेंगे तो परिणाम भी तो अच्छा आएगा ना, फल भी हमें अच्छा मिलेगा। कॉन्सेप्ट यही है, इसे याद रखना है, इसको बेहतर करना है। और लोगों की मानसिकता भी चेंज करने की जरूरत है कि है ना। देखिए भारत का दो चित्र आपको देखने को मिलेगा, एक साउथ का चित्र, एक उत्तर भारत का। ये पूरा ले लीजिए, महाराष्ट्र से ऊपर का, महाराष्ट्र आपको यहाँ है ना, गुजरात यहाँ है, महाराष्ट्र गुजरात को ये हटा दीजिएगा और उत्तर दक्षिण भारत के इतिहास ले, दक्षिण भारत ले लीजिएगा। और ये उत्तर भारत में आपको एमपी, झारखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल, आपको इन सब राज्यों का उदाहरण लीजिएगा। यहाँ पर सरकारी नौकरी किया जाता है, बच्चों को वरीयता दिया जाता है, गार्जियनों को द्वारा वरीयता दिया जाता है। पैंतीस वर्ष तक तुम तैयारी करते रहो, अगर हुआ तो अच्छी बात है, नहीं हुआ तो जय सिया राम, कुछ भी करा सकता है वो। पर यहाँ के गार्जियनों में ये है ना कि जैसे ही मैट्रिक करेगा, इंटर करेगा, उसे रोजगार के लिए नहीं बोलेगा कि तुम कोई भी छोटा मोटा रोजगार पहले स्टार्ट करो। वो हो सकता है आपको क्या कहते हैं ये जो ये लोग करते हैं, बच फोन उन करते हैं, बड़े से ऑफिस में रहते हैं, आपको कॉल सेंटर, कॉल सेंटर में लोग यूज़ करते हैं, वहाँ जाके स्किल लेते हैं, एक्सपीरियंस लेते हैं, उसके बाद अन्य क्षेत्रों में जाते हैं। तो ये है ना, आपको 18 वर्ष के बाद से ही जॉब करना शुरू कर देते हैं, अपने पैरों पर खड़ा होते हैं, उसके बाद स्किल सीखना शुरू कर देते हैं, कुछ खास डिग्री को लेते हैं, उसके बाद कुछ सेक्टर में कोई एआई में अपना कॉन्सेप्ट डेवलप करेगा, कोई इन कोई भी पार्ट्स के बारे में, ग्राफिक के बारे में, गेमिंग के बारे में, ये सब रोजगार प्राप्त करेंगे, स्किल प्राप्त करेंगे और यही बच्चा बाद में देखने को मिलेगा, आने वाले समय में अच्छे पैकेज को प्राप्त करेंगे। ये बच्चा क्या है कि सरकारी जॉब के चक्कर में परेशान रहेंगे, निजी जॉब अपने आप में कौशल डेवलप नहीं करेंगे। आप में जितनी लोग तैयारी करें ना, आज मुझे बताइएगा कितने को स्किल रोज स्किल्ड है ना प्राप्त है। जैसे एआई का कॉन्सेप्ट आप लोग उसके बारे में स्किल प्राप्त किए हुए, या किसी प्रकार का ग्राफिक, ग्राफिक के बारे में आपको जानकारी है, किसी भी आपको इस प्रकार के यू, यू इंटरफेस, जो इंटरफेस कॉन्सेप्ट होता है उसके बारे में जानकारी प्राप्त है, या आप गेमिंग के बारे में आपको कौशल प्राप्त है, कितने स्टूडेंट को आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। इस प्रकार का जो कौशल होता है जिस पर अधिक पैसे दिए जाते हैं बच्चे को, इसका डिमांड जो वर्ल्ड में है, इस प्रकार का क्या आपके पास कौशल है? तो सोच के देखिएगा, कमेंट सेक्शन में कीजिएगा, आंकड़े स्वयं मिल जाएंगे। और प्रयास कीजिएगा ये सब चीज़ों को समझने का कि केवल सरकारी नौकरी ही एकमात्र कारक नहीं होता होगा, आपको अस्तित्व स्थायित्व देगा, पर आप उस विषम परिस्थिति को भी ध्यान में रखिए जो आपको कौशल रोजगार के लिए कॉन्सेप्ट डेवलप करता है, उसको भी समझने की जरूरत है। चलिए आज इतना ही चीज़ों को कवर करेंगे, फिर हम लोग कल मिलते हैं एक नए वीडियो एनालिसिस के साथ, आगे बढ़ते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद। यूट्यूब को, yukti ias के यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, विजडम एजुकेशन के यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ yukti ias का ऐप जरूर डाउनलोड कीजिएगा। ऐप आपको दोनों जगह प्राप्त होगा, गूगल प्ले स्टोर पर और एप्पल स्टोर पर। एप्पल स्टोर का लिंक मैं आज लिंक शेयर कर दूंगा आपको ग्रुप में, आप लोग वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।